Hello everyone, good morning guys. Quickly जानते हैं आज के लेवल्स कौन से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सो बैंक NIFTY की अगर हम लोग बात करें तो अगेन 50,590 के जो लेवल है, 591 के जो लेवल्स हैं वो आपके लिए हायर साइड के लेवल्स हैं, जहां अगर मार्केट इसके ऊपर ओपन होता है तो खुलते से हम लोग को एक अप साइड की मूव मिल सकती है। अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर हुआ, जस्ट अगर यहाँ पर मार्केट ओपन होता है इस तरीके से, अगर फर्स्ट कैंडल हमको इस तरीके से कहीं पे दिखाई देता है तो खुलते से हम लोग बाय साइड के लिए प्लान कर सकते हैं। ट्राई करिए कैंडल जितना पास में इस लेवल के, ये लेवल पहले आप लोग मार्क कर लीजिए और ट्राई करिए जितना लेवल इसके आसपास में ओपन हो उतना हमारे लिए बाय साइड के लिए ट्रेड बन सकता है। और यही कैंडल अगर आपका नीचे की तरफ ओपन होता है और यही कैंडल अगर मान लीजिए इस लेवल के नीचे जो कि है अराउंड 50,378, अगर यहाँ पे कैंडल ओपन होता है, इस कैंडल इस लेवल के जस्ट नीचे अगर कैंडल ओपन होता है, उस कंडीशन में हम लोग खुलते से सेल के लिए प्लान कर सकते हैं। अगर मार्केट इन दोनों लेवल्स के बीच में रहता है उस कंडीशन में मार्केट रेंज बाउंड रह सकता है। सो एस जी एक्स NIFTY को देख के लग रहा है कि मार्केट कहीं ना कहीं इस लेवल के ऊपर ओपन होना चाहिए। इस लेवल के ऊपर ओपन होता है और सस्टेन करता है तो हमारे लिए बाई का पोजीशन रहेगा। अगर मार्केट इस लेवल से बहुत दूर ओपन हो जाता है, सपोज मार्केट यहाँ पे कहीं पर ओपन हो रहा है, उस कंडीशन में हम लोग प्राइस एक्शन को देखेंगे कि प्राइस एक्शन क्या बना रहा है मार्केट, उसके अकॉर्डिंग प्लान करेंगे। अगर इस लेवल के आसपास ओपन होता है तो खुलते से हमारे लिए बाय प्लान बनता है। लेवल के जस्ट नीचे अगर मार्केट ओपन होगा तो प्राइस एक्शन के हिसाब से सेलिंग प्रेशर बन सकता है मार्केट के अंदर, तो हम लोग सेलिंग के लिए ट्राई करेंगे। अगर इस लेवल के ऊपर निकल जाता है तो बाइंग के लिए ट्राई करेंगे। बीच में कहीं पे मार्केट अगर ओपन होता है तो रेंज बाउंड मूव हम लोग को देखने को मिल सकता है। बात करते हैं NIFTY के लेवल्स की। सो NIFTY के लिए जो हायर लेवल्स हैं वो है 24,632 के, और लोअर लेवल की अगर हम लोग बात करते हैं तो 24,561 के लेवल्स है। अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर ओपन होता है, 24,632 के ऊपर ओपन होता है, तो खुलते से हम लोग को 40 50 पॉइंट 100 पॉइंट तक की मूव खुलते से हम लोग को NIFTY में भी मिल सकती है। और अगर मार्केट इस लेवल के नीचे ओपन होता है तो हम लोग को 40 टू 100 पॉइंट्स की मूव नीचे की तरफ देखने को मिल सकती है। मार्केट अगर बीच में ओपन होगा तो रेंज बाउंड मूव यहाँ पर भी हम लोगों को देखने को मिलेगा। इसके अलावा गाइज जो भी लेवल्स रहेंगे हम लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पे शेयर करते रहते हैं। अगर आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। डे टाइम फ्रेम की अगर हम लोग बात करें तो अभी भी मार्केट कहीं ना कहीं पर हमारे जो लेवल्स हैं, इंपॉर्टेंट लेवल्स जो हमारे हैं, उन्हीं लेवल्स के आसपास घूम रहा है। तो NIFTY के अंदर हम लोग बाय प्लान तभी करेंगे जब तक मार्केट ये लेवल के ऊपर जो हमारा सपोर्ट वन है, इस सपोर्ट वन के ऊपर मार्केट नहीं ट्रेड करना स्टार्ट करे। तो फिलहाल मार्केट सपोर्ट के नीचे ट्रेड कर रहा है, it mean sell on rise का मार्केट है। तो जब तक कि मार्केट 24,732 के लेवल के ऊपर क्लोजिंग ना दे दे या फिर उसके ऊपर सस्टेन ना करना स्टार्ट करे, तब तक के लिए सेल ऑन राइज का मार्केट है। सिमिलर टाइप से अगर हम लोग बात करें सपोर्ट की, तो सपोर्ट काफ़ी दूर है, वो है अराउंड 23,968 के आसपास में। बैंक NIFTY की अगर हम लोग बात करें तो बैंक NIFTY भी अगेन सपोर्ट वन के नीचे ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर भी जब तक मार्केट सपोर्ट के ऊपर कंफर्टेबल ट्रेड करना ना स्टार्ट करे, सेल ऑन राइज का मार्केट रहेगा। सपोर्ट टू जो है वो सपोर्ट टू है अराउंड 48,800 के आसपास में, तो सपोर्ट जो है टू जो बहुत दूर है, तो कहीं ना कहीं पर मार्केट यहाँ पर सेल ऑन राइज के अंदर है फिलहाल के लिए, जब तक कि मार्केट ये लेवल्स के ऊपर ट्रेड करना ना स्टार्ट करे। इसके अलावा और जो भी अपडेट्स रहेंगे हम लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पर शेयर करते रहेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। Thank you.